ASB news सच्चाई के साथ।
चंबल क्षेत्र से पर्यटन इंडस्ट्री में बीहड़ की भी चर्चा। चंबल हेरिटेज वाक का दूसरी बार हुआ आयोजन। चंबल फाउंडेशन द्वारा चंबल टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए दूसरी बार चंबल हेरिटेज वाक का आयोजन किया गया। 2 दिवसीय ये आयोजन इटावा स्थित चुगलखोर के मकबरे से शुरू होकर इटावा, जालौन और औरैया के पचनद क्षेत्र में फैले बीहड़ों में नेचर वॉक किया। चंबल टूरिज्म का लुत्फ लेने पहुंचे अंतर्राष्ट्रीय टीवी कमेंटेटर और अभिनेता हारून राशिद ने कहा कि चंबल घाटी में एडवेंचर के साथ हेरिटेज और नेचुरल साइट की भरमार है। इसकी ब्रांडिंग करके विदेशी सैलानियों को आकर्षित किया जा सकता है। चंबल टूरिज्म से हजारों को रोजगार मिल सकता है। मार्शल आर्ट के राष्ट्रीय खिलाड़ी रोशन पंत ने बताया कि चंबल घाटी में तमाम अजूबे धरोहरों को देखकर रोमांच से भर गया हूं। इस घाटी में तमाम तरह के रहस्य छुपे हुए हैं। यहाँ बदलाव की इमारत लिखी जा सकती है, जिससे नई पीढ़ी को लाभ मिलेगा। मोहिनी कुशवाहा ने बताया कि 2 दिवसीय चंबल हेरिटेज वॉक के दौरान चंबल टूरिज्म के मानचित्र के अनुसार 16 प्रमुख स्थानों को का यादगार भ्रमण किया। प्रवीण यादव ने कहा कि सैसो डॉल्फिन सेंटर में दूरबीन से घड़ियाल, कछुआ और डॉल्फिनों के नज़ारे पहली बार देखा है। रूबी सिंह ने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि भरे यमुना चंबल संगम में दर्जनों देशी विदेशी चिड़ियों का नज़ारा देखा। पुष्पेंद्र कुशवाहा और साथियों ने जालौन जनपद स्थित पचनद तीरे बोटिंग का आनंद लिया। रात्रि पड़ाव के दौरान औरैया स्थित पचनंद पर सांस्कृतिक आयोजनों का दौर चलता रहा। इसी दौरान 1915 में बनी टेलीस्कोप से ग्रह नक्षत्रों का दीदार किया। चांदी की तरह चमकती रेत पर भोजन और कैंपिंग की गई। सुबह fishing, catching and releasing programme का आयोजन किया गया तथा कई खेल आयोजित किए गए। इस दौरान वीरेंद्र सेंगर ने पचनंद पर सफ़ेद घोड़े से करतब दिखाया। रात्रि कैंप सुरक्षा प्रभारी संतोष निषाद ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। चंबल हेरिटेज वाक में मोहित यादव, चंद्रोदय भदौरिया, राहुल तोमर, शीलेंद्र प्रताप सिंह, गिरजेश कुमार, विमल सिंह कुशवाहा, जितेंद्र प्रताप सिंह, गौतम शाक्य आदि शामिल रहे।
कमल कुमार कुशवाहा है और चंबल पर्यटन ये ऐसा शब्द है जो कि यहाँ की प्रदर्शनी से शुरू हुआ। सन 1910 से लगने वाली ऐतिहासिक प्रदर्शनी में हम लोगों ने पहले प्रयास के तौर पर चंबल टूरिज्म का एक कैंप बनाया, जहाँ पर लोगों की प्रतिक्रिया देखी, लोगों ने घूमने में बहुत विश्वास जताया, तो हम लोगों ने उसी का एक मूर्त रूप, ज़मीनी स्तर पर मूर्त रूप देने का प्रयास किया कि पिछले साल हम लोगों ने जो हेरिटेज बाग का आयोजन किया था उसी को अब एक चंबल पर्यटन के रूप से एक बड़े स्तर पर उसका आयोजन किया जाए। तो ऐसा ही कुछ प्रारंभ हुआ, चुगलखोर की मज़ार से शुरुआत हुई और लोगों में काफ़ी उत्साह दिखाई दे रहा था कि एक ऐतिहासिक विरासत को सजोने के साथ साथ टूरिज्म का भी अनुभव उन्हें मिलेगा। हम लोग जैसे ही चंबल क्षेत्र में एंट्री हुए तो वहीं पर हम लोगों ने बाज टावर से घड़ियालों को देखा, हमने लहराती हुई चंबल नदी के में डॉल्फिनों को देखा और भी कई सारे जो जीवंत प्राकृतिक अनुभव थे वो हमें वहाँ मिले। सन 1915 ईस्वी की जो टेलीस्कोप था उससे हम लोगों ने चांद तारे देखे, तो निश्चित रूप से बहुत मज़ा आया। दूरबीन से प्राकृतिक वातावरण को देखा। इसके बाद हम लोग पचनद घाटी पर पहुँचे तो पचनद घाटी में जहाँ पर बड़े बड़े डाकुओं के नाम से पूरे विश्व में चर्चा रहती है, लोग कांप जाते हैं, रूह कांप जाती है। आज की डेट में भी लोग वहाँ पर नहीं रुकते थे। ऐसी जगह पर पूरी दिवाली मनाई गई, कैंप लगे हुए थे और एकदम बहुत ही अच्छा अनुभव था। लोग पूरी रात बिताए वहाँ पे और उन्हें विश्व की सबसे शांत घाटी में सबसे सुंदर अनुभव उन्हें प्राप्त हुआ। तो इस तरीके से हमारी और भी चीज़ें होती रही। रात में हम लोग रुके रहे, सांस्कृतिक कार्यक्रम होते रहे, सांस्कृतिक संध्या के रूप में कई प्रकार के इंस्ट्रूमेंट के साथ में लोगों की कलाबाजियाँ होती रहीं, करतब होते रहे, खेल होते रहे। सुबह हम लोगों ने फिशिंग, कैचिंग एंड रिलीजिंग, एक अलग टाइप का अनुभव, मछली को पकड़ो फिर उसको छोड़ो, ये इस तरीके के अनुभव। और उसके बाद में साफ सफाई का कार्यक्रम भी हम लोगों ने किया कि गंगा यमुना जो हमारी है और भी कई सारी नदियाँ, जितनी भी नदियाँ हैं वो सभी साफ और स्वच्छ बनी रहें, इसके लिए हम लोगों को हमेशा प्रयासरत रहना चाहिए। अमूमन लोगों की एक आम धारणा होती है कि जहाँ पर लोग जाते हैं ज़्यादा वहाँ पर गंदगी ज़्यादा फैलती है, लेकिन हम लोग इसके इतर कि लोग जहाँ ज़्यादा पहुँचेंगे उस क्षेत्र का विकास भी ज़्यादा होता है और साफ सफाई ये सब तो लोगों के हाथ में होता है, लोगों के मन की बात होती है। तो इन सब चीज़ों को अगर हम लोग करेंगे तो निश्चित रूप से हम लोग जो मुख्य उद्देश्य लेके चले हैं, जो हमारी उद्देशिका रही है कि कहीं ना कहीं चंबल में विकास होना चाहिए, विकास की मुख्य धारा बहनी चाहिए, वो पर्यटन जो है उसका एकमात्र और जीवंत रूप हो सकता है, ऐसा हम लोगों ने अनुभव किया।
Hello friends, very good morning. I'm Rashid. As you know, I do sports commentary and sports television anchoring for the various sports, Olympic sports and cricket as well. But rightly, I'm in Bihar, Chambal Bihar, Etawah के नज़दीक ये जगह है और मेरे बहुत करीबी मित्र हैं शाह आलम, जो चंबल घाटी में पिछले 15 वर्षों से बहुत काम कर रहे हैं यहाँ की सभ्यता को, यहाँ की डाइवर्सिटी को, यहाँ की जो रिच कल्चर है उसको पूरे विश्व के सामने लेकर आने के लिए 4 किताबें अब तक लिख चुके हैं शाह आलम और कड़ी मेहनत करते हैं, जुनून के साथ चंबल क्षेत्र से लगाव है उनका और उन्हीं के आमंत्रण पर मैं यहाँ पर आया हूँ। और शर्त लगाकर कह सकता हूँ कि अपनी कार्य के चलते मैंने जितना भी भ्रमण पूरे हिंदुस्तान के अंदर किया, उन तमाम जगहों से मैं इसकी तुलना नहीं करूँगा, लेकिन ये अपने आप में एक पूरी तरह से अलग क्षेत्र है, अलग तरीके का यहाँ पर पर्यटन है। चंबल क्षेत्र को लोग डकैतों के नाम से जानते हैं। हमने पान सिंह तोमर बॉलीवुड मूवी देखी है, उससे लोगों को काफ़ी कुछ पता लगा। लेकिन साथ ही साथ निर्भय गुर्जर का नाम आपको पता होगा, फूलन देवी का नाम आपको पता होगा। इन सब से हटकर यहाँ पर बहुत बड़ी डाइवर्सिटी है नेचर की। हज़ारों तरह की जड़ी बूटियाँ हैं, हज़ारों तरह की प्रजातियों के वन्य जीव हैं और 5 नदियों का संगम यहाँ पर देखने को मिलता है। संगम का आपने पहले भी नाम सुना होगा, इलाहाबाद के अंदर जिस तरीके से नदियाँ मिलती हैं उसको संगम कहा जाता है, लेकिन बीहड़ के अंदर, चंबल के अंदर 5 नदियों का संगम हमें देखने को मिला है। और यहाँ के जो मिट्टी के टीलों के पहाड़ हैं और उनके बीच जो रास्ते हैं वो अपने आप में आपको मंत्रमुग्ध कर देंगे। पहाड़ों के अंदर आपको इस तरीके के रास्ते देखने को नहीं मिलेंगे, जो डाइवर्सिटी, जो रोमांच आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बिच्छू का शब्द आपने कई मर्तबा सुना होगा, लेकिन यहाँ पर एक बिच्छू पाया जाता है, उसका नाम है बिच्छू बेर। जंगली बेर है चंबल क्षेत्र का, लेकिन अगर एक बार आप उसको टेस्ट करेंगे तो ज़िंदगी भर उस स्वाद को भूल नहीं पाएंगे, ये मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ की जो बकरी की नस्ल है उसको जमुना पार कहते हैं और काफ़ी लंबे हाइट में बकरी और बकरे होते हैं। उनके ऊपर अलग अलग तरीके के उनके कान यहाँ गिरे होते हैं, पैरों पर बाल होते हैं और सबसे महंगी बकरी और सबसे स्वादिष्ट उसका मटन कहा जाता है पूरे विश्व के अंदर, तो वो इसी चंबल क्षेत्र से निकल कर आती है जमुना पार बकरी। इसके अलावा डाइवर्सिटी में नदी के अंदर आप हज़ारों तरह की मछलियाँ, हज़ारों तरह के कछुए, डॉल्फिन के लिए ये जगह बहुत मशहूर है। और मैं एक गुजारिश करूंगा आप सभी से कि एक मर्तबा चंबल का भ्रमण आप ज़रूर करें। दिल्ली से बहुत दूर नहीं है, कनेक्टिविटी इसकी बहुत ही उम्दा है। अगर आप अपनी कार से आना चाहते हैं, अपने व्हीकल से आना चाहते हैं, तो यमुना एक्सप्रेसवे से आप आगरा पहुंचेंगे और आगरा से मात्र 100 किलोमीटर की दूरी पर इटावा लगता है, जो कि लखनऊ एक्सप्रेसवे के बिल्कुल नज़दीक है और वहाँ से बीहड़ और चंबल की शुरुआत होती है। और लायन सफारी इटावा का नाम सभी ने सुना हुआ है। सुमेर सिंह का किला वहाँ पर है, रहने की उचित व्यवस्था है और ट्रांसपोर्टेशन का भी बहुत बेहतर बंदोबस्त है। सड़कें बहुत ज़बरदस्त बनी हुई हैं बीहड़ के अंदर। और मैंने मात्र 300 या 400 किलोमीटर का क्षेत्र कवर किया, लेकिन उसी में मैं आपको कह सकता हूँ कि इतनी डाइवर्सिटी, इतनी ब्यूटी प्रकृति की और इतना शांत और पीसफुल एनवायरनमेंट मैंने अब तक कहीं पर देखा नहीं है। लोग बेहद मासूम हैं, बहुत मददगार हैं और यहाँ पर बयां करना मुश्किल है, लेकिन इतनी डाइवर्सिटी, इतना रिच कल्चर, और अगर आप शौकीन हैं जल के, जंगल के, ज़मीन के और खुले आसमान के, तो एक बार यहाँ का भ्रमण आप ज़रूर करें। ये मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, एक बार ज़रूर आइए, फिर आपको पता लगेगा कि चंबल सिर्फ डकैतों के लिए मशहूर नहीं था, लेकिन यहाँ का जो पर्यटन है वो पूरे विश्व में एकमात्र अपने तरह का पर्यटन है, चंबल पर्यटन। एक बार भ्रमण ज़रूर करें। धन्यवाद।